आप सभी को जय मसी की दबाइबल पोशन में आपका स्वागत है मेरा नाम है जोईसी और हमारा आज का वच्चन है मरकुस रचित सुसमाचार चौथा अध्याय वह फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीड उसके पास इखटी हो गई कि वह जील में एक नाव पर चड़कर बैठ गया और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खडी रही और वह उन्हें द्रश्चानतों में बहुत सी बाते से खाने लगा और अपने उपदेश में उनसे कहा सुनो एक बोने वाला बीच बोने निकला बोते समय कुछ मारक के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया कुछ पत्रीली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिट्टी ना मिली और गहरी मिट्टी ना मिलने के कारण जल्द उगाया और जब सूरी निकला तो जल गया और जड़ ना पकड़ने के कारण सूख गया कुछ ज़ाडियों में गिरा और ज़ाडियों ने बढ़कर उसे दबा दिया और वह फल न लाया पर उन्तु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा और वह उगा और बढ़कर फलवंत हुआ और कोई तीज गुणा कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा फल लाया तब उसने कहा जिसके पास सुनने के लिए कान हो वह सुन ले जब वह अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेथ उससे इन द्रश्टान्तों के विश्य में पूछा उसने उनसे कहा तुमको तो परमेश्वर के राजी के भेद की समझ दी गई है पर दुबाहर वालों के लिए सब बाते द्रश्टान्तों में होती है इसलिए कि वे देखते हुए देखे और उन्हें सुझाई न पड़े और सुनते हुए सुने भी और ना समझे ऐसा नहों कि वे फिरें और क्षमा किये जाए फिर उसने उनसे कहा क्या तुम यह द्रश्टान्त नहीं समझते तो फिर और सब द्रश्टान्तों को कैसे समझोगे बोने वाला वचन बोता है जो मार्क के किनारे के हैं जहां वचन बोया जाता है ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंत आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है वैसे ही जो पत्रीली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंत आनंद से ग्रहन कर लेते हैं पर अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश या उपद्रव होता है तो वे तुरंत ठोकर खाते हैं जो जाड़ियों में बोई गये हैं वे ये हैं जिन्होंने वचन सुना और संसार की चिंता और धन का धुका और अन्य वस्तू का लोब उनमें समा कर वचन को दबा देता है और वह निश्वल रह जाता है और जो अच्छी भूमी पर बोई गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं कोई तीस गुना, कोई साट गुना और कोई सौ गुना उसने उन से कहा क्या दिये को इसलिए लाते हैं कि पैमाने ये खाट के नीचे रखा जाए क्या इसलिए नहीं कि दीवट पर रखा जाए क्योंकि कोई वस्तो छिपी नहीं परन्तु इसलिए है कि प्रगट हो जाए और ना कुछ गुप्त है पर इसलिए है कि प्रगट हो जाए यदि किसी के सुनने के कान हो तो भष सुन ले फिर उसने उनसे कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा क्योंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा फिर उसने कहा परमेश्र का राजी ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज छीटे और रात को सोए और दिन को जागे और वह बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वह ना जाने प्रित्वी आप से आप फल लाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वह तुरंत हसिया लगाता है क्योंकि कटनी आप पहुची है फिर उसने कहा हम परमेश्र के राजी की उपमा किस से दे और किस रश्टांत से उसका वर्डन करे वह राई की दानी के समान है जब भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजो से छोटा होता है परन्तु जब बोया गया तो उग कर सब साखपात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी छाया में बसेरा कर सकते हैं वह उन्हें इस प्रकाश के बहुत से द्रश्टांत दे दे कर उनकी समझ क कि अनुसार वचन सुनाता था और बिनाद्रश्टान कहें वह उनसे कुछ भी नहीं कहता था पर तुए कांथ में वह अपने नेजी चेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज होई तो उसने चेलों से कहा आओ हम पार चले और वे भीर को छोड़कर जैस कि वह पानी से भरी जाती थी पर वह आप पिछले भाग में गदी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा हे गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नश्ट हुए जाते हैं तब उसने उठकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत रह थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यों डरते हो कि तुम्हें अब तक विश्वास नहीं वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले यह कौन है कि आंधी और पानी भी उसके आग्या मानते हैं